पेरवी कर रहे हैं वैक्सिन ये फिरी में दिया जा रहा है पैंपालीस से उपर भारत सरकार के सयोग से और अठारा से चवालीस के बीच में प्रदेश सरकार स्वेम वैक्सिन खरीद करके इस वैक्सिनेशन के अभियान को आगे वढ़ा रही है 18 से 40 के बीच में अभी हम लोग 23 जनक़ों में इसको लेके चल रहे है हम धेरे धेरे करके इसका विस्तार कर रहे है हमारा प्रियास है कि जून में जितना वैक्सिन हम प्रदीद दे रहे है इसको हम दुंबना से ज़ादा बढ़ा कर Ke àधिक से औधिक लोगों तक इसके कब्रे प्रार्म किया है यह तो सफलता पुर्वत आगे बढ़ी रहा है हमने थार्ड वेट की आसंता की भी समाधान की कारवाई अभी से कर दी है हर मेडिकल कॉलीजिस को सो बेट का पीडियाटिक आईश्यू बनाने के लिए निर्देश दिये गए हैं हर टेस्टिक हॉस्पिटल मे में 25 से 30 व्यत का पीडियाटिक आईश्यू के निर्मान की कारवाई प्रारंब कर दी गई है ऑक्सिजन प्रदेश के अंदर 300 से धिक वर्तमान में या तो निर्माना धीन है या प्रस्तावित के गए हैं जिससे हर चन्पत आउक्सिजन में आत्मनिर्वर्थ हो सके इस कर रहा है भारत सरकार के इसमें बड़ बड़ा सयोग हो रहा है फ़स्वेत की तुल्मा में ऑक्सिजन की आपूरती ज्यादा होने के कारण ज्यादा मांग डिमान ज्यादा होने के कारण आपूरती के लिए भारत सरकार के सयोग से एक ऑक्सिजन एक्सप्रेस से लाए गई एरफोर्स के बिमानों के मात्यम से आक्षिजन की आपूर्थी में सयोड लिया गया और आक्षिजन में तहीं कोई दिक्त नहों इसके बारे में निरंतर नित नए प्रियास केंगर और प्रदेश सरकार के द्वारा के जा रहे हैं और आने वाले समय में हर जन्पत और चिजन के छेतर में आत्म निर्भर होगा प्रदेश सरकार ने ये भी तै किया है अभी जो हमारी कारवाई चल दे ये एक तो कॉम्निटी कीचन हर जन्पत में कॉम्निटी कीचन का प्राड़म है हर ज़र्वत मन्द को रिक्सा चालग है ए रिक्सा चालग है स्टीट वेंडर है या मरीज के प्रीजन है उनको भोजन मिल सके मरीजों का अबचार निसुरुक है जो सरकारी हॉस्पिटल में है, सरकार के द्वारा टेक ओबर किये गए हॉस्पिटल है, महाँ पर निसुल कुप्चार की और होजन की विवस्ता हर पेशेंट को प्लब बगराई जा रही है लेकिन जो हॉस्पिटल जहां पर हॉस्पिटल में जो कि हम करोना कर्फ्यू में हैं, तो मरीज के परीजन, रेश्टोरेंट बंक चलने हैं, एक बात कहिए हर प्रसासन को निर्देशित किया गया है कि मरीज के परीजनों की विवस्ता, कॉम्निटी कीचन से कम दो समय का भोजन की विवस्ता उन लोग कैंटिन प्रारंब किया है, जिला हॉस्पिटल में यहां पर यौस्ता चल लई है, और भी जगह पर जो कारिक्रम चल ले हैं, आउस्टिजन प्रांट इन लोगों ने न केवल यहां पर हॉस्पिटल में अपलब पर आए हैं, बलकि CCC में यह उपलब पर आवानी की कारवा है, केंटर सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री गरिक कल्यान पैकेज के अंदर मई और जून में हर व्यक्ति को हर जड़रत मंद को निस्वल को खात्यान वित्रन को यह उस्ता 20 मई से प्राणम हो गई है, 30 मई तक कारिक्रम चलेगा, मई प्रधम सब्ता में हम लोग प्रदे देने तक यह बिवस्ता हम पहले चरणमें लेने जा रहे हैं, जून, जुलाई और अगस्त में, हर जड़रत मंद को यह भोचन, निस्वल को खात्यान, द्राई वासन उपलब्द करवाने का कार्यों होगा, इसके साथ ही सरकार में यह भी तैकिया है, उस हर जड़रत मंद क जो जड़रत मंद, इस्टीट वेंडर है, रिक्सा चालब है, एरिक्सा चालब है, कुली है, पलेदार है, नाओ है, धोबी है, मोची है, यह इस प्रकार की जो एक पैटेगरी है, जिन लोगों को जो देली कमाते हैं, उनके उसी से ब्वस्ता चलती है, उन लोगों को भी हम उनको जून माह में उपलब्द करवाने की कारवाई सर्मिक हैं, लगभग दो करोड रोग इससे लावानित होंगे, सर्मिक और इन सभी को, सर्मिक वर्गों को संगतित और संगति चेतर के सर्मिकों को पहले से समाजिक और स्वास्त की कारंटी सरकार ने उपलब्द की कारवाई सरकार ने पहले उप्लप्त कराई है वर्तमान में उनको ये सुखधाएं अप्रिक्तो प्रदान की जा रही है सरकार ने तै कि जून प्रथम सक्ता में हम लोग पृतेग जन्पत में अभी हम लोगों ने जो अलगला कैटेगोरी को हम ने लिया था पहले चंड में आपने देखा होगा 16 जनवरी से जबे कारिक्रम प्रारम हुआ था हेल्ट वर्कर को हम लोगों ने पूरी दरे वैक्सिनेट करने की कारवाई की थी इसके बाद करोना वारियर्स को लिया था फिर 60 वर्स के उपर के लोगों को लिया था फिर 45 वर्स से उपर के लोगों को प इसको बढ़ा करके 18 जनकदों तक हम लोगों ने पहुँचाया फिर 23 जनकदों तक हम लेकर के गए हम लोगों ने इसके साथ ही ये भी जोड़ा कि हाई कोड की दोनों बेंच में हाई कोड की लखनो बेंच और इलाबाद हाई कोड वहाँ पर नयाई गदिकारियों को और उनके वहाँ चुड़े ले जो करमचारी हैं उनके परिवार के लोगों को वैक्सीन की कारवाई और मीडिया के लिए भी हम लोगों ने दो जगए एक नोईडा में और दूसरा लखनों में सुषनों होण में उनको वैक्सिन देने की कारवाई वहाँ पर दोनों जोगे सफ़ता प्रवक संचालित हो रही है सरकार का अगला कदम है कि हर एक जन्पद में हम नियाईक अधिकारियों को और मीडिया को भी वैक्सिन देने के लिए अलग सेंटर उनके लिए बनाएंगे जहां नियाईक अधिकारी रहते हैं वहाँ पर हम लोग उनके लिए जहां अब्जर्वेशन वैटिंग एरिया अब्जर्वेशन एरिया होगी या उनकी डिस्पैंसरी होगी वहाँ पर इस प्रकार की शुगधा क्रेट करके इस सुगधा वहाँ पर उपलब दुक वैक्सिनेशन की कारवाई को जोड़ेंगे जहां पर प्रेस कलब होगा या प्रेस कलब नहीं होगा तो किसी अन्य सारचनिक अस्तान पर जहां वैटिंग और अब्जर्वेशन एरिया देंगे वहाँ पर इस वैक्सिनेशन के कारिक्तरम को भी हम युद दस तरब आगे वढ़ाएंगे जिससे थार्ड वैप आने के पहले हम लोग इन लोगों को तो हम पुरी दरह वैक्सिनेट करी सकें लेकिन सासार ये भी विवस्ता की जा रही है कि हम चिन्नित करेंगे कि दस वर्स से पम उम्र के जितने बच्चे हैं उनके माबाप को भी हम वैक्सिन से आच्छादित करने की कारवाई कर सकें सरकार की परवाई वर्तमान में चल लए है इटाला के अंदर यहां पर हमारे जन प्रतिनि दिदान यहां का प्रसाशन स्वास्ते विभाग सभी लोग मिलकर के एक टीम भाव के साथ काम करते हैं करोनास की सेकंड वैक को जिसके सामने दुनिया की बड़े-बड़ी पाक्ते पस्त होती ही दिखाई भी लेकिन वहां पर यहां के सभी लोगों ने मिलकर के इस कारवाई को सासन के साथ मिलकर के पूरी मजबुते के साथ आगे बढ़ाया है और मेरा विश्वास है कि सेकंड वैक पर हम पूरी तरह नियंतन करने में इस महीने के अंद तक काफी हम तक सभल हो जाएंगे हम इसके साथ थर्ड वैक की भी अभी से हमारी पूरी तैयारी है उसको भी हम सभलता पुरोग आगे बढ़ाएंगे हम परते एक नागरिक को करोना के पर्कॉल का पालन करने के लिए प्रेरित करें जागरूप करें और वैक्सीन या मुवतन में दिया जा रहा है इस मुट्ट में वैक्सीन के प्रती लोगों को जागरूप भी करें कि हर ये वैक्सीन सुरक्सा का एक कबच है हर एक वैक्सीन को सुरक्सा कबच दे सकता है हम वैक्सीन लगाने में परहेज न करें बलकि हर वैक्सीन लगाएं मुझे प्रसंता है कि इटावा जिनतब में अब तक एक राग पीस हजार से दिप लोगों ने वैक्सीन लिया है और लोगों में इसके प्रती जागरुपता है ग्रामेर छेत्र में भी CSC को यानि Common Service Center को रेश्टिशन का केंद्र बिंदु बना तरके में इस कारवाई को आगे बढ़ाने का कारे करेंगे धनिवाद यहानो मनन यहानों मन अगव भी CSC को I tanto happens यहानो मन इसे चैजन को आगे बढ़ाई का का वीस्ठेस और लोगों मनने रूदू के वूणार झार रोगों मनने बना बना flip혼 वोगों मनने बचल बना covenant KPM झाल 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 झाल